माता पिता सेवा मंदिर राम लाल गौशाला एवं वरद्धा श्रम कैलाश मंदिर सिकंद्रा आग्रा में चल रही श्रीमत भागवत कथा के पंचम दिवसकवार गुरवार को कथा में भगवान की बाल लीलाओं का वरण गना करते हैं भगवता चारे पंडित गरिमा किशोरी जी ने कहा कि भगवान को मांखन इसलिए अच्छा लगता है क्योंकि मांखन भक्त का प्रतीक माना जाता है उन्होंने कथा में प्रवचन में समुद्र में कालियानाग की कथा का प्रसंग सुनाते हुए कहा कि कालियानाग ब्रिज में रहता था कोई भी नदी में जाता उसे मार देता था उन्होंने गोबर्धन लीला का वर्ण करते हो बताया कि साथ को उस लंबे चोड़े कलिकाल के देवता गोबर्धन नात को साथ वर्ष के कनहिया ने अपनी छोटी उंगली में साथ दिन रात उंगली पर रखा भगवान धारण किये रहे इंदर देव का अभिमान तोड़ा इसलिए जीब को कभी अभिमान नहीं करना चाहिए कर्म करना चाहिए फल की भी इक्षा नहीं रखनी चाहिए जिससे कर्म करोगे तो फल मिलेगा लिए भगवान ने भी कर्म को प्रधान बताते हुए का कर्म करना जीभ का धर्म है फल देना मेरा काम है श्रीमत भागवत कथा कि दौरान कथाव्यास दौरा बीच-बीच में सुनाए गये भजन पर श्रोता भाव विवोर हो गए हरी नाम से ही जीभ का कल्यान हो जाता कथा व्यास ने बता आये कि भागवत कथा विचार बैरागी ग्यान और हरी से मिलने का मार्ग बता देती है कल्यूग की महिमा का वर्णन करते हुए कहा कि कल्यूग में मानस पुन नितो सिद्ध होते हैं परन्त मानस पाप नहीं होते कल यूग में हरी नाम से जीव का कल्यांड हो जाता है कल यूग में ईश्वर का नाम ही काफी है सच्चे हुर्दै से हरी नाम के सुमिरन मात्र से कल्यांड संभव है इसके लिए कठिन तपस्या यग्यादी करने की कोई आवशकता नहीं जबकि सत्युग द्वापर त्रेता युग में ऐसा नहीं था इस दोरान कठा में परिक्षित नंद किशोर एवाम राधा शर्मा अपर जिलाज़स साहिब डॉक्टर दिव्यानन दुवेदिक कुंता देवी जोती सीमा पिपपल चित्रा पिपपल संदेश जैन राजेश सूरी विवेक अहवरन सिंग हेमराजगर्ग बियमलाल विवेक लाल जैचन दिन्द्याल बंसल धरंपाल सिंग अविनव मिश्रा लोकेश सोनी सुधीरतियागी विवस्था में रहे श्रिप्रसाश शर्मा रविकांत नंदु चेतानी प्रदीप बनबारी श्याम भोजवानी आदी मौजूद रहे हुआ हुआ है